नमस्कार दोस्तों, GYAN VISHESH चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। हमारा देश भारतवर्ष अनेक विविध जड़ी बूटियों से भरा हुआ है। भारतवर्ष में अनेक प्रकार की चमत्कारिक और दुर्लभ जड़ी बूटियाँ पाई जाती है, जिसकी ज़्यादातर लोगों को पहचान नहीं होती या इसके गुणों को नहीं जानते। दोस्तों, ये जो आप जड़ी बूटी देख रहे हैं ये मकोई है। सौ सालों तक लीवर और किडनी रहेगा टनाटन। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को मलेरिया या कामला रोग के कारण लीवर खराब हो गया हो तो ये जड़ी बूटी आपके लिए अमृत के समान काम करेगी। इसके अलावा भी ये मकोई बहुत सारी बीमारियों को दूर करती है। इसकी जानकारी के लिए वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। मकोई का एक क्षुप होता है जो तीन फीट तक ऊंचा होता है। ये बहुत फैलता है और इसके पत्ते कंगुरीदार होते हैं। इस पर सफ़ेद रंग के पांच पंखुड़ी वाले पुष्प लगते हैं। पुष्प के बाद इस पर छोटे-छोटे फल लगते हैं जिसे पीलू से जानते हैं। आयुर्वेद के पौराणिक शास्त्रों में काकमाची से मकोई से पहचान मिली है। हिंदी में और उर्दू में मकोई कहा जाता है, गुजराती में पीलूड़ी कहते हैं और बंगाली में काकमाची कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम कॉमन नाइटशेड और वैज्ञानिक नाम सोलेनम अमेरिकेनम है। फलों के रंग भेद से मकोई दो प्रकार की होती है। एक पर लाल रंग के फल लगते हैं और दूसरी पर काले रंग के फल लगते हैं। दोनों प्रकार की मकोई के पुष्प एक समान ही होते हैं। काले फल वाली मकोई गुणों में श्रेष्ठ होती है। मकोई का पौधा कई प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसके पत्रों में प्रोटीन, वसा, खनिज, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, फास्फोरस और लोह जैसे तत्व पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें कैरोटीन, विटामिन सी और निकोटिनिक नाम का अल्म भी होता है। कोई तीनों दोषों को दूर करती है। ये स्निग्ध होती है और थोड़ी मात्रा में गर्म होती है। गर्म होने से वात रोगों को दूर करती है। तिक्त और कड़वी होने से पित्त और कफ का नाश करती है। मकोई लीवर की रामबाण औषधि है। ये कामला रोग को दूर करती है। इसके अतिरिक्त ये कफ को मिटाती है, दर्द को दूर करती है और न भरने वाले घावों को शीघ्र भरती है। इसके फल का सेवन करने से पेशाब खुलकर आता है, जिसके कारण मूत्रावरोध दूर होता है और पेट में पानी भरने की समस्या भी दूर होती है। दोस्तों, हजारों और लाखों की दवाई के खर्च करने पर भी जो फायदा आपको नहीं मिलता, ये इस मकोई के पौधे के उपयोग करने से आपको सरलता से मिल जाता है। श्वास, खांसी और दमा में मकोई बहुत ही लाभकारी और बेहतरीन औषधि है। इसके लिए इसके पुष्प और फलों को इकट्ठा करें और एक एक गिलास पानी में धीमी आंच पर पकाएं।
जब एक चौथाई शेष रहे तब ठंडा होने के बाद छान कर 10 से 30 एमएल की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें। कुछ दिनों तक लगातार इसका इस प्रकार से सेवन करते रहने से श्वास रोग में बहुत ज़बरदस्त आराम होता है, कफ बाहर निकल जाता है और श्वास नलिका में जो सूजन आ गई हो वो भी दूर हो जाती है। इसके पत्तों की सब्जी या साग बनाकर खाने से भी बहुत आराम होता है। दोस्तों, इसके पके हुए फलों को शहद के साथ रोजाना 5 से 10 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से टीबी खत्म होता है। मकोई कामला रोग की एक ज़बरदस्त जड़ी बूटी है। कामला रोग होने पर मकोई के पूरे पौधे यानी इसकी जड़, पत्ते, फल, फूल और इसका तना, इन पांचों चीज़ों को आयुर्वेद में पंचांग से जानते हैं। इनमें से 10 ग्राम की मात्रा में इसके पंचांग को लेकर एक ही गिलास पानी में धीमी आंच पर धीरे धीरे पकाए। जब एक चौथाई शेष रहे तब इसमें से 15 से 20 एमएल की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें। इस प्रकार इसके लगभग 15 दिनों के प्रयोग से कामला रोग में ज़बरदस्त फायदा होता है। अगर आपको ये पौधा ताज़ा न मिले तो इसे साफ करके छांव में सुखा ले और इसका पाउडर बनाकर रख ले। अब इस पाउडर में से 1 से 2 चम्मच की मात्रा में एक गिलास पानी में उबाले और चाय की तरह सेवन करें। अगर आपको ये पौधा ताज़ा मिल जाता है तो इसका रस निकाले और कपड़े से छान कर 10 से 15 एमएल की मात्रा में पिए, इससे भी ज़बरदस्त फायदा होता है। दोस्तों, इसके ताज़े रस का रोजाना सेवन करने से यकृत बलवान बनता है। यकृत के सारे विकार और रोग नष्ट हो जाते हैं। मकोई के पाउडर को धीमी आंच पर पानी में उबाले और इसमें से 20 से 30 एमएल की मात्रा में ले। इसके साथ सेंधा नमक और जीरा मिलाकर रोजाना सेवन करने से भी यकृत बलवान बनता है और प्लीहा की वृद्धि रुक जाती है। दोस्तों, मकोई का उपयोग आप त्वचा रोगों पर आसानी से कर सकते हैं और फायदा ले सकते हैं। अगर किसी को दांत, खाज और खुजली की समस्या होती है तो मकोई के हरे फल को पीसकर लगाए, इससे जल्दी ही दांत की छुट्टी हो जाती है। इसके अलावा मकोई के ताज़े पत्तों का एक पेस्ट बनाएं और प्रभावित स्थान पर रोजाना त्वचा पर लगाएं। इससे भी दांत, खाज, खुजली, गीली खुजली और पामा जैसे विकार नष्ट होते हैं। इसके पत्रों का लेप रोजाना लगाने से कुष्ठ रोगों का भी शमन होता है। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, खुश रहे।